अजमां बालु टिखल जाना के लिए वशेम सबसक्ते को अच्छा मनों अच्छी ने बनाघनी की परेंगे-ईश्यी नोचे जय में यहां साबू दाने के लिए हम ने दो कप साबू दाने को अच्छे तरसे धो करगिए ओवरनाइट भिगो दिया है 8 से 10 गंटे तक पूरा पानी स्ट्रेन करके निकाल लिया है चार आलू को हमने कुकर में 2 विसल तक बॉइल कर लिया है और पील कर लिया है एक कप पीनट हमने इसे ड्राइ रोस्ट कर लिया है और इसे ड्राइ ग्राइंड करके कोर्सली पाउडर कर लिया है हाफ कप कुरियांडर यह ऑप्शनल है अगर ब्रत में इसे नहीं खा रहा है तो इसे ना डाले एक टीस्पून जीरा ब्रत या उपास के लिए बना रहे हैं इसलिए हम एक टीस्पून सिंधा नमक लेंगे या रॉक सॉल्ट 4 ग्रीन चिली फाइनलि चाउट तो चिलिया बनाते हैं साभू दाना आलु ट Bahn मैं हमने हमने इस वह बाई पोटाटों ग्रेट करेंगे हम इसे ग्रेंगे कर सकते हैं या बड़े टुकडों आए से माश भी कर सकते हैं इससे इसे मैश भी करके दा सकते हैं आधे आलू हमने ग्रेट कर लिया है और बागी हमने मैश कर लिया है इसे अब मिक्स करेंगे यह पेनट पाउडर मिक्स कर देते हैं अब हम इसमें डालेंगे यह जीरा यहारी मिर्च यह सेंधा नमक यहार रॉक सॉल्ट और यह कोरियांडर जो वरत के लिए आप्शनल है अब हम इसे हाज से मिक्स कर लेंगे हमने यह सारा मिक्स कर लिया है इसके हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे हमने सारे बॉल्स बना लिए हैं अब हम इसे फ्लाटन करेंगे हाथ में थुड़ा सा तेल लगा लेंगे और इस बॉल्स को फ्लाट करेंगे हमने सारे बॉल्स को फ्लाटन कर लिया है और इस टिक्की इसको हम दीफ्राइ करेंगे कडाई में हमने तेल गरम कर लिया है अब हम इसे डीफ्राइ करेंगे लें हम थाय रखेंगे अब इसे गोल्डन ब्राउन होने तक प्राइ करेंगे अब दूसरी तरह लिप करेंगे मारे ये साबुधाना आलू टिक्की फ्राइओ हो गया है अब हम इसे फ्लेट में सरफ कर लिए हम्ने इसे गरीन चतनी के साथ सरफ किया है अगर ये उल्पास के लिए है तो हम स्वीट कर्ड के साथ सर्फ कर सकते हैं अगर आपको हमारे आज की रेसिपी पसंद आई हूँ तो इस तो जरूर ट्वाइ करिए इस वीडियो के नीचे हमने डेटेइल method of preparation और ingredients देए हुए है हमारे वीडियो को लाइक और शेयर करिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए and for more such recipes please visit our website vijayasrecipes.com thanks for watching